जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आज के वीडियो में आपको बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए नोटिफिकेशन के लिए, जिससे आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो मिल सके। दोस्तों आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। जो लोग इंटर रिलीजन्स को समझना चाहते हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अक्सर आपने देखा होगा कि जो हिंदू हैं या मुस्लिम हैं या दूसरे जो मजहब के लोग हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ अच्छे से हमारे देश में रहते हैं, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता है। लेकिन जब कभी रामनवमी की यात्रा निकलती है, शोभा यात्रा निकलती है, जब हनुमान जयंती की यात्रा निकलती है या और कोई भी शोभा यात्रा हिंदू लोग निकालते हैं, तो ये खाली अब से नहीं निकाल रहे हैं, ये आदिकाल से चला आ रहा है कि शोभा यात्राएं निकलती थी इस देश में। लेकिन अचानक से क्या हो रहा है कि पिछले कुछ 200, 300, 400, 500 साल में हमने देखा हिस्ट्री में कि हिंदुओं की जो ये पूजा पद्धति, मंदिर तोड़ दिए गए, है ना, और इतने डिस्ट्रक्शंस हुआ। आज भी आप देखते हो तो पत्थरबाजी होती है शोभा यात्रा के ऊपर। फिर ये ब्लेम लगाया जाता है कि जो शोभा यात्रा निकाल रहे थे वो तलवार लहराते हुए जा रहे थे। ये भी बोला जाता है कि ये जो हिंदू शोभा यात्रा निकाल रहे थे ये जो है वो उस गली से निकल रहे थे, उस मोहल्ले से निकल रहे थे, उस इलाके से निकल रहे थे जहां पर मुस्लिम रहते हैं, ये भी बोला जाता है। दूसरी तरफ आपने ये भी देखा होगा दोस्तों कि ताजिए निकलते हैं जो मुस्लिम्स के, उस ताजिए में हिंदू लोग देख रहे होते हैं, तालियां बजाते हैं, उन पे पत्थरबाजी नहीं करते हैं, हिंदू तालियां बजाते हैं, लेकिन मुस्लिम जो है हिंदुओं की जो शोभा यात्रा है उसके ऊपर पत्थरबाजी करते हैं। ये क्या रीजन है इसका, वो सारा जो इस वीडियो में जो है वो जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं, ये वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए मैं धर्मा लाइव यूट्यूब चैनल से। और ये एक बहुत ही डिटेल में इसमें जो gautam khattar जी हैं उन्होंने बताया है quran के बारे में, islam के बारे में, जो आपको जानना और समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, खास करके जो हमारे सेकुलर वर्ग है उसके लिए। तो ये वीडियो मैं लगाता हूं आपके सामने रिएक्शन के रूप में, ये वीडियो है, अपने व्यू अपने विचार में वीडियो के एंड में बताऊंगा, वीडियो पूरा जरूर देखेगा।
आपने चीज कही थी कि जो अल्लाह को ना माने वो kafir है, लेकिन लोगों का ये कहना है कि आप जो बता रहे वो अधूरी जानकारी है।
मैंने तो अधूरी जानकारी नहीं दी थी, पर ये जो सवाल आपने किया ये मुझे अधूरा लग रहा है, क्योंकि केवल जो अल्लाह को ना माने वो kafir नहीं है। जो अल्लाह को ना माने, जो quran को ना माने, जो मोहम्मद साहब को ना माने और जो अल्लाह के अतिरिक्त दूसरे किसी व्यक्ति विशेष की इबादत करे वो kafir है। ये है पूरी जानकारी। islam में कब्र पूजा हराम है और मैं उन सनातनियों से कहता हूं कि तुम किसी मुर्दे को अपने कंधे पर उठा करके जब शमशान घाट छोड़ने जाते हो तो आकर के चार बार नहाते हो, और इन मजारों पर जिसमें मुर्दा दफन है उस पर चढ़ा हुआ प्रसाद बड़े चाव से खाते हो।
बिल्कुल
रामचरितमानस को फट जला देते हो, तुम, तुम रामायण को जला देते हो, तुम मनुस्मृति को जला देते हो। क्या किसी एक भी नेता ने खड़े होकर के किसी चौक चौराहे पर quran को हाथ में लेकर के कहा कि इसकी ये वाली बात मानवता के विरुद्ध जा रही है, हम इसको जलाएंगे?
बोल ही नहीं सकते।
आपने कहा था कि सनातन धर्म में कहीं भी बलि प्रथा जो है के बारे में नहीं लिखा हुआ, लेकिन लोगों का सवाल है कि आज भी हमारे देश में अनेक मंदिर हैं जहां पशु बलि दी जाती है।
देवता को मांस पसंद है इसीलिए मांस उसको नहीं खिलाया, मुझको पसंद है इसीलिए देवता को ढाल बनाया ताकि लोग आवें, यहां पर चढ़ावें और मैं उसका आनंद लूं। लोगों को मैं चाहता हूं कि स्वाध्याय करें।
ये सोचने से पहले कि ये gautam khattar यहाँ पर आकर के या किसी चैनल पर आकर के शायद नफरत फैला रहा है या हिंदू मुसलमान में विभेद पैदा करना चाहता है, नहीं।
ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई हिंदू मुसलमान में भेद पैदा करने के लिए ये वीडियो नहीं दिखाया जा रहा है।
नमस्कार, मैं नेहा राजपूत आप सभी का एबीपी लाइव धर्मा लाइव पर स्वागत करती हूँ। बहुत सारे सवाल आप लोग अपने पूछते हो जब भी कोई वीडियो देखते हो और बहुत सारे आपके मन में डाउट्स होते हैं जिसको आप क्लियर करना चाहते हो। और मैं जैसा हमेशा कहती हूँ कि डाउट क्लियर करने के लिए मैं नहीं, हमेशा गेस्ट ही आएंगे जिनसे आप सवाल पूछते हो और जिनका जवाब आप चाहते हो। तो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है आप सभी के चाहते gautam khattar जी। सबसे पहले स्वागत है आपका।
धन्यवाद
ये कहते हैं ना एक सॉन्ग है तेरी मंद मंद मुस्कनिया में, तो इनकी मंद मंद मुस्कान जो है ना उसके पीछे बहुत सारे लॉजिक्स और बहुत सारे रेफरेंसेस छुपे होते हैं जो आपको पसंद आते हैं।
वक्त <laughs>
इसीलिए हमने इनको फिर से बुलाया है ताकि आपके जो भी सवाल थे, बहुत सारी वीडियोस जो है वायरल हुई, बहुत सारे लोगों ने सवाल पूछा आपकी वीडियोस पे, तो उन सवालों का जवाब देने के लिए हमने आपको बुलाया
जी,
गजब का बोलते
है।
बहुत धन्यवाद आपने मुझे बुलाया।
हैं gautam khattar जी।
<laughs> जी।
तो सबसे पहला जो सवाल है, अ, क्या होता है ना, जब हम कभी अपने धर्म की बात करें तो ज्यादा लोग ऐसे कुछ नहीं बोलते, लेकिन हम जब कभी दूसरे धर्म की बात कर देते हैं ना तो वहां पे बहुत सारे लोग हैं जो सवाल उठाने लगते हैं।
हम्म।
तो लास्ट हमारी पिछली जो हमने वीडियो की थी उसमें एक आपने चीज कही थी कि जो अल्लाह को ना माने वो kafir है, लेकिन लोगों का ये कहना है कि आप जो बता रहे वो अधूरी जानकारी है, फैक्ट्स को गलत तरीके से आपने पेश किया है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि यदि quran में ऐसा लिखा होता तो भारत में मुगल करीब 800 साल रहे तो इतने दिनों में एक भी हिंदू जिंदा नहीं होते। इस चीज पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आपने कहा कि ये अधूरी जानकारी है कि जो अल्लाह को ना माने वो, हाँ, जो लोगों का कहना है, किसी का भी, किसी का भी हो सकता है, comment आते होंगे।
हाँ, ये लोगों का कहना है,
हो, हाँ, ये अधूरी, मैंने तो अधूरी जानकारी नहीं दी थी, पर ये जो सवाल आपने किया ये मुझे अधूरा लग रहा है, क्योंकि केवल जो अल्लाह को ना माने वो kafir नहीं है।
पूरी पूरी जानकारी जो है वो
जो अल्लाह को ना माने, जो quran को ना माने, जो मोहम्मद साहब को ना माने और जो अल्लाह के अतिरिक्त दूसरे किसी व्यक्ति विशेष की इबादत करे, जो मोहम्मद साहब के अतिरिक्त किसी और को पैगंबर माने, वो kafir है।
हम्म। हम्म। ये है पूरी जानकारी।
ये है पूरी जानकारी। जो अल्लाह को माने, जो मोहम्मद साहब को माने, जो quran को माने और जो मूर्ति पूजा ना करे, बुत परस्ती ना करे, वो पक्का मुसलमान है।
हम्म।
अब आप कहेंगे कि जो अल्लाह को मानेगा, जो quran को मानेगा, जो मोहम्मद साहब को मानेगा, तो वो तो हो ही गया मुसलमान, उसमें बुत परस्ती कहां से आ गई? नहीं, बहुत से ऐसे मुसलमान भी हैं जो अल्लाह को मानते हुए, मोहम्मद साहब को मानते हुए, quran को मानते हुए भी बुत परस्ती करते हैं, मूर्ति की पूजा करते हैं। आप कहें कैसे करते हैं?
जैसे सलमान खान।
कब्र को पूजते हैं। islam में कब्र पूजा हराम है। islam में किसी भी व्यक्ति को दफना करके उसकी पक्की कब्र बना करके उस पर चादर चढ़ा करके उसकी इबादत करना हराम है, बिल्कुल।
ये quran के हिसाब से।
लेकिन ये कब्जाधारी लोग quran को नहीं मानते हुए ये चीजें भी करते हैं ताकि हम लैंड जिहाद कर सकें, ताकि हम जमीनों को कब्जा सकें। अभी मैं पिछले दिनों लगभग 2000 किलोमीटर की राजस्थान की यात्रा करके आया। मैं भटनेर के किले में गया, हनु, अ, हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ में, वहां पर जैसे ही भटनेर के किले में घुसा, वो किला किसका? किसी muslim आक्रांता आतंकवादी का नहीं, हमारे सनातनी योद्धाओं का, हमारे क्षत्रिय योद्धाओं का, हमारे राजपूत योद्धाओं का उस किले के भीतर मामा भांजे की मजार बना रखी थी, दरगाह बना रखी थी। फिर वहां से निकला और मैं मेहरानगढ़ के किले में पहुंचा, पहुंचा जोधपुर में, जहां महाराजा जसवंत सिंह की जो कर्म भूमि थी, वहां देखा, वहां पर मजार बना रखी है किले के भीतर।
हम्म हम्म हम्म।
फिर मैं आगे बढ़ा सोनारगढ़ के किले में, किले के भीतर कब्र मजार बना रखी है।
मजारों का बड़ा जाल बिछा रखा है।
फिर मैं कुंभलगढ़ के किले में गया, किले के भीतर मजार बना रखी है। मैं जहां चला जाता चला गया, क्षत्रिय योद्धाओं के किलों के भीतर मजार बन गई, जबकि इस्लाम में मजार पूजा का, कब्र पूजा का, पीर पूजा का कोई विधान नहीं है। तो ये जो लोग कह रहे हैं कि जो अल्लाह को ना माने वो काफिर है, ये बात झूठी है। तो आप Quran को पढ़िए, आप Quran का अध्ययन कीजिए, आप Quran का स्वाध्याय कीजिए और तब comment लिखिए कि मैं कुछ बात गलत बोल रहा हूं। मैं एक एक बात बोलता हूं फैक्ट के आधार पर। दूसरा आपने क्या प्रश्न किया?
कि अगर ऐसा लिखा होता, Quran में ये चीज लिखी होती, तो भारत में मुगल जो है 800 साल तक लगभग रहे थे, अगर ऐसा होता तो एक भी हिंदू जिंदा नहीं बचे होते।
हाँ, ऐसे
ये ये लॉजिक बड़ा गजब का लॉजिक देते हैं लोग कि भैया अगर ऐसा लिखा होता तो ये हो जाता। अरे भाई पूरा शासन कहाँ था, सुनिए जरा।
कैसे जिंदा नहीं रहता? अगर मुगल थे तो क्या हमारे क्षत्रिय योद्धा नहीं थे? मुगलों का कभी पूरा पूरे भारत पे एक छत्र तो साम्राज्य रहा नहीं, छुटपुट कहीं इस क्षेत्र में, कहीं उस क्षेत्र में, कहीं उस क्षेत्र में, ऐसे ऐसे राज्य रहा।
हम्म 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 हम्म
तो उनके होते हुए एक भी हिंदू जिंदा नहीं रहता, ये बात कहनी तो मूर्खता है, क्योंकि उनके होते हुए हमारे देश में महाराणा प्रताप जैसे योद्धा भी थे।
ये भी है। हम्म
मुगलों के होते हुए, आतंकवादियों के होते हुए इस देश में शिवाजी जैसे योद्धा भी थे। इस देश में अनेक अनेक ऐसे महान वीर थे कि जिनके बल पर, जिनके क्षत्रियत्व के आधार पर इन लोगों के मंसूबे कामयाब नहीं हो पाए। जब औरंगजेब ने यह फरमान दिया कि मैं भारत के एक एक मंदिर को तोड़ दूंगा, मैं भारत में रहने वाले एक एक सनातनी के कंधे से जनेऊ हटा दूंगा, मैं भारत में रहने वाले एक एक सनातन धर्मी को मुसलमान बना दूंगा, तब उस समय जोधपुर नरेश महाराजा जसवंत सिंह खड़े हुए और बोला, ए औरंगजेब, अपनी औकात में रहना, यदि तूने हमारे एक भी मंदिर को हाथ लगाया तो यहां से लेकर के मक्का मदीना तक जितनी मस्जिदें हैं एक भी मस्जिद खड़ी नहीं रहेगी, मैं सबको गिरा दूंगा।
हम्म
तो उनके होते हुए एक भी हिंदू नहीं रहा तो हम ये सोचें कि उनकी Quran में ऐसा नहीं है, ये तो मतलब मुझे नहीं लगता कि ये कोई वैलिड बात होगी। ये, ये तो एक सोचने की बात है। वो चाहते ऐसा है कि एक भी हिंदू जीवित ना रहे, लेकिन उनका सपना साकार नहीं हो पा रहा है, क्योंकि सनातनी भी कोई निर्बल दुर्बल प्राणी तो नहीं है ना, उसके अंदर भी जान है, उसके पास भी ऐसे योद्धा हैं कि खड़े हुए हैं। हाँ, उनकी इच्छा है वो बात अलग है, उनकी Quran कहती है वो एक अलग विषय है, पर वो चाहते हैं और ये बात सच भी हो जाए ये तो जरूरी नहीं। तो
तो यानी कि जैसे आ, आ, लोगों को यही आ, समझ में आया था कि आपने जो बात बोली थी, आपने आज पूरी लाइन बताई कि ऐसा नहीं है कि जो सिर्फ इसको ना माने, जो अल्लाह को ना माने वो काफिर।
हम्म हम्म
आपने उस लाइन को पूरा कंप्लीट किया कि जो है बहुत जो मूर्ति पूजा करे या बाकी चीजें करे वो।
हाँ। हाँ, क्योंकि हाँ बिल्कुल इस्लामिक लोगों में मूर्ति पूजा हराम है, लेकिन फिर भी कुछ लोग करते हैं क्योंकि उनका स्वार्थ जुड़ा हुआ है।
तो जितने भी लोग ये comment कर रहे थे, क्योंकि ये वाली वीडियो आपकी वायरल हुई थी और इस पे लोगों ने बहुत सारे सवाल पूछे थे, तो जितने भी लोग ये सवाल पूछ रहे थे, चाहे वो किसी भी धर्म से हो, आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया।
हम्म
इससे और कहा था कि हमारे यहाँ जितने भी गेस्ट आते हैं वो आपको रेफरेंस से जवाब देते हैं। तो आज गौतम जी ने भी जो आपको जवाब दिया है वो रेफरेंस से ही और फैक्ट्स के आधार पर जवाब दिया है। तो अगर आपको इसके बाद भी कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं।
हाँ, और भी अगर इसके बाद कहेंगे तो मैं तो पूरी की पूरी आयत खोल के बता दूंगा, पूरी आयत बता सकता हूं, मैं कोई झूठी बात नहीं बोल।
अगर आप पढ़ दे तो शायद उनको वो रेफरेंस भी मिल जाए।
बिल्कुल। पारा दस सूरा नौ तौबा आयत पांच Quran का पृष्ठ संख्या 506 कहता है, फैजन सलखल अशहुरुल हुरुम फक्तुलुल मुशरिकिन हैसु वजदतुहुम व खुजूहुम व सुरूहुम व उदूलहुम कुल्ल मरसदीन फैन ताबू व अकामुस सलात व आतवुज़ ज़कात फखल्लू सबीलहुम इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम।
बहुत गजब।
अब इसका अर्थ पढ़ लीजिए, और मैं झूठ बोलता हूं तो Quran ला करके ये जो मैंने रेफरेंस दिया मिलान कर लीजिए। कहते हैं कि फिर जब हराम महीने बीत जाएं तो मुशरिकों को जहां कहीं पाओ कत्ल करो। अब बताइए मुशरिक का मतलब क्या है? जो मूर्ति की पूजा करता है।
मूर्ति पूजक।
मूर्ति की पूजा कौन सा मुसलमान करता है? सनातनी करता है। तो उनको जहां कहीं पाओ कत्ल करो, उन्हें पकड़ो और उन्हें घेरो और हर घात की जगह उनकी ताक में बैठो।
हम्म पकड़ो।
फिर यदि वे तौबा कर लें, यानी क्षमा मांग लें, घुटने टेक दें और नमाज कायम कर लें, उनकी अपनी उपासना पद्धति छोड़ के उनकी नमाज कायम करें और ज़कात दे दें, मतलब एक अंश दे दें इस्लाम के लिए अपने पैसे में से, तो उनका मार्ग छोड़ दो, निसंदेह अल्लाह बड़ा क्षमाशील और दया करने वाला है।
हम्म
अब बताइए मैं झूठ बोल रहा हूं तो आगे देखिए, आगे दूसरी एक आयत कहती है, क्या कहती है? पारा पांच सूरा नौ तौबा आयत अट्ठाईस पृष्ठ संख्या पांच सौ सोलह कहती है, हे ईमान वालों, मुशरिक तो अपवित्र हैं।
हम्म
कौन? मूर्ति पूजा करने वाले, ये हिंदू, ये सनातनी, ये तो अपवित्र हैं।
ये हिंदू अपवित्र हैं।
तो इस वर्ष के पश्चात ये मस्जिद हराम काबा के पास ना फटकने पाए, और यदि तुम्हें मोहताजी का भय हो तो अल्लाह ने चाहा तो जल्द ही वह अपने अनुग्रह से तुम्हें धनवान कर देगा। निसंदेह अल्लाह जानने वाला और तत्वदर्शी है। मतलब काबा के पास एक भी सनातन धर्मी नहीं फटकना चाहिए, और हमारे सनातन धर्मियों के मुख्य स्थानों के भीतर घुस के जो इनकी कब्रें बन गई, जो इनकी मजारें बन गई, जो इनके मकबरे बन गए, जो इनकी मस्जिदें बन गई, उसका क्या?
यही तो मूर्खता है हिंदुओं की।
सनातनी तो इतना सहिष्णु है। और मैं उन सनातनियों से कहता हूं जो मूर्ख लोग इनकी कब्रों पर जाकर के माथा टेकते हैं कि तुम किसी मुर्दे को अपने कंधे पर उठा करके जब शमशान घाट छोड़ने जाते हो तो आकर के चार बार नहाते हो, और इन गधों की मजारों पर जिसमें मुर्दा दफन है उस पर चढ़ा हुआ प्रसाद बड़े चाव से खाते हो।
चार बार नहाते हो। हम्म
तुम कितने मूर्ख हो, कितने हिपोक्रेट हो। अरे इनकी मजारों पर माथा टेकना बंद करो। ये सब वो आतंकवादी हैं जिन्होंने तुम्हारे पूर्वजों को मारा, जिन्होंने तुम्हारे पूर्वजों को लूटा, जिन्होंने तुम्हारे भारत की अस्मिता को तार तार किया, और तुम इनके ये कह रहे हैं कि हमारे काबा के पास ना फटकने पाए। और मक्का मदीना के कितने किलोमीटर पहले ही एक बोर्ड लगा है कि गैर मुस्लिम का प्रवेश वर्जित है, लेकिन हमारे सनातन धर्मियों के बड़े बड़े धार्मिक स्थानों के भीतर घुस के ये लोग मस्जिद बना रहे हैं।
वर्जित है। हम्म
ज्ञानवापी ले लो, आपकी ईदगाह ले लो, कृष्ण जन्मभूमि, आपकी राम मंदिर राम जन्मभूमि ले लो, और हम इतने प्रेमी हैं, हम इतने सॉफ्ट हैं कि हम कह रहे हैं कोई बात नहीं, आपको हम एक अलग से जगह दे देंगे अयोध्या में, आप वहां पे अपनी मस्जिद बना लेना।
दे दी है, दे क्या देंगे, वहां पर ऑलरेडी जगह दी गई है।
और ये कह रहे हैं कि हमारी मस्जिद के पास, हमारी काबा के पास कोई फटकने ना पाए हिंदू।
अभी तो हमारे प्रधानमंत्री भी देश में सबसे बड़ा मस्जिद बना रहे हैं,
और एक चीज़ और है यहाँ पर कि ज़मीन ही नहीं दी गई है। कुछ ऐसे भी सेकुलर हिंदू हैं जो कहते हैं कि जी जो हमारी सरकार ने राम मंदिर बना दिया तो भाई क्यों ना जो राम मंदिर की तरह ही एक मस्जिद भी उनको बना कर दे दी जाए। उन मूर्ख सेकुलर हिंदुओं को ये नहीं पता कि जो राम मंदिर बना है ना वो हिंदुओं के पैसे से बना है, सरकार का एक रुपया भी उसमें नहीं लगा है। और जो मस्जिद है उसके लिए ज़मीन दी गई है तो उसके ज़मीन उस पर मस्जिद बनाने की जिम्मेदारी सरकार की नहीं है, क्योंकि जो हिंदुओं के लिए राम मंदिर बन रहा है वो हिंदुओं के पैसे, डोनेशन के पैसे से बन रहा है, तो वो जो बनाने की जिम्मेदारी वो उनकी है, सरकार की जिम्मेदारी नहीं है ये चीज़। तो ये भी मिसकंसेप्शन फैला देते हैं, कुछ भी बोलते रहो बस, है ना। इतने अनपढ़ लोग हैं हमारे देश में, पता नहीं मतलब क्या होगा आगे। और इस वीडियो में आगे ये भी सुनिए, जो लोग ये आरोप लगाते हैं कि gautam khattar जी जैसे लोग जो हैं वो नफरत फैला रहे हैं, उनके लिए भी बड़ा ही साफ और बड़ा क्लियर इन्होंने समझाया है कि हम कोई नफरत नहीं फैला रहे हैं।
अब अब इस पे क्या बोले अब, ठीक है।
उस पर क्या कहना चाहेंगे? <laughs>
तो ऐसी ऐसी कई आयतें हैं और लगभग लगभग कितनी आयतें हैं मैं आपको बता देना चाहता हूं, लगभग चौ-, 24 ऐसी आयतें हैं जिसको दिल्ली के कोर्ट ने क्या कह करके संबोधित किया। हमारे मेट्रोपॉलिटन एक मजिस्ट्रेट हुए दिल्ली के, जेड एस लोहाट, वो इन, इन 24 आयतों के लिए कहते हैं, मैं वो, वो कोर्ट का फैसला पढ़ के सुना रहा हूं। Quran मजीद की पवित्र पुस्तक के प्रति आदर रखते हुए उक्त आयतों के सूक्ष्म अध्ययन से यह स्पष्ट होता है कि ये आयतें बहुत हानिकारक हैं और घृणा की शिक्षा देती हैं। इनमें एक तरफ मुसलमानों और देश के शेष समुदाय, देश के शेष समुदायों के बीच मतभेद पैदा होने की संभावना है।
भावना है।
ये मैं अगर गलत कह रहा हूं तो आप उठा करके देख लीजिएगा। इकतीस सात उन्नीस सौ, अ, इकतीस सात, अ, थर्टी वन सातवां महीना और 1986 में ये फैसला आया था और उसके बाद तो कितने मुकदमे,
1986।
दिल्ली के कोर्ट की तरफ से।
हाँ दिल्ली के कोर्ट की तरफ से, और इसके बाद तो कितने ही फैसले आए, कितनी ही बातें हुई, लेकिन हमारे हिंदू नेता तथा कथित फ्रॉड हमारी एक रामचरितमानस की कोई चौपाई निकालते हैं और बोलते हैं जला दो जला दो, इसमें महिलाओं के लिए है, इसमें इसके लिए है, इसमें इसके लिए है। अरे ये तो पूरा मानवता का द्रोह कर रही है, ये तो पूरे मानवता के खतरे के लिए है। तुम्हारी हिम्मत है इसका एक पन्ना भी निकाल करके कहो कि ये गलत है? नहीं, क्योंकि तुम्हारा वोट बैंक खतरे में आ जाएगा। और रामचरितमानस को फट जला देते हो तुम, तुम रामायण को जला देते हो, तुम मनुस्मृति को जला देते हो। क्या किसी एक भी नेता ने खड़े होकर के किसी चौक चौराहे पर Quran को हाथ में लेकर के कहा कि इसकी ये वाली बात मानवता के विरुद्ध जा रही है, हम इसको जलाएंगे? नहीं जला सकते, क्योंकि वो सब जानते हैं कि सनातनी तो सॉफ्ट है, इसके साथ कुछ भी कर दो, लेकिन ये मुसलमानों के साथ यदि एक टिप्पणी भी तुमने करी तो ये तुम्हें वहीं सुबह तुम्हारे हाथ में गुस्ताखे नबी की एक सजा, सरतन से जुदा तनसर से जुदा, ये वाला पर्चा तुम्हारे हाथ में आ जाएगा। तो लोगों को मैं चाहता हूं कि स्वाध्याय करें, ये सोचने से पहले कि ये gautam khattar यहाँ पर आकर के या किसी चैनल पर आकर के शायद नफरत फैला रहा है या हिंदू मुसलमान में विभेद पैदा करना चाहता है।
नफरत फैला रहा है। हम्म।
नहीं, मैं तो इतना प्रेम लेकर के आया हूं कि मैं इस देश के 35-40 करोड़ मुसलमान जो हमारे ही भाई थे, जिनकी चौथी पीढ़ी, पांचवी पीढ़ी, सातवीं पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, पहली पीढ़ी हिंदू थी, वो किसी कारणवश मुसलमान बन गए।
हिंदू ही थे सारे। हम्म।
मैं तो कह रहा हूं आपका मैं स्वागत करता हूं, मैं बाहें फैला करके खड़ा हूं, अरे अपने घर वापिस आ जाओ, ये तुम्हारा असली घर है। मानवता यदि तुम चाहते हो, अमन चाहते हो, चैन चाहते हो, सौहार्द चाहते हो, प्रेम चाहते हो, करुणा चाहते हो, अपनत्व चाहते हो, वास्तविक भाईचारा चाहते हो, मनुष्यता चाहते हो, इंसानियत चाहते हो, तो अपने घर में वापस आ जाओ। तुम्हें किसी ने बरगला दिया है, भटका दिया है, तुम्हारे पूर्वज सनातनी ही हैं।
वापस आ जाओ। हम्म।
मैं किसी के प्रति द्वेष नहीं रखता हूं, आप वापिस आ जाइए, वापिस अपने घर में आ जाइए। आपका घर आपकी बाहें बघार करके स्वागत कर रहा है, घर आपकी बाहें बघार करके स्वागत
और,
और वाप, वापस
कर रहा है।
और अगर वो ना आना चाहे, वो उधर ही रहे लेकिन प्रेम से रहना चाहे।
नहीं है। अच्छा, उधर ही रहे, ना आना चाहे,
प्रेम से कैसे रहेंगे? जब तक उनके मूल में ये नफरती फरमान होगा तब तक वो प्रेम से कैसे रहेंगे बताइए, कैसे रहेंगे?
नहीं रह सकते।
जब तक उनके मूल में ये है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने योग्य नहीं है और मोहम्मद साहब के बिना उसका कोई रसूल नहीं है, जब तक ये दिन में पांच बार अजान में पुकारा जाएगा तब तक वो कैसे रहेंगे? फिर तो उनको मालूम ही है ना कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने योग्य नहीं, और मेरा ये पड़ोसी रामनवमी पर, मेरा ये पड़ोसी राम मंदिर बनने पर, मेरा ये पड़ोसी भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि मांगने के लिए जब सड़क के बाहर शोभा यात्रा निकालता है राम जी का झंडा लेकर के, तो ये तो मेरे फरमान का द्रोह कर रहा है, क्योंकि मैं तो दिन में पांच बार बोल रहा हूं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने योग्य नहीं है, और ये जय जय श्री राम के नारे इस धरती पर लगा रहा है, ये इसको मैं नहीं लगाने दूंगा। इसलिए वो मस्जिद पर खड़ा हो जाता है और नीचे से देख, नी, ऊपर से नीचे जा रहे हिंदुओं के ऊपर पत्थर बरसाता है, हिंदुओं के ऊपर बम फेंकता है, हिंदुओं के ऊपर कांच फेंकता है।
पत्थर पत्थर फेंकता है। ये है रीजन। हम्म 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 हम्म।
वो तो करेगा ही जब तक मूल में ये फरमान है। तो इसलिए उसको मूल में मानवता की जो मानवता का जो संदेश है वो मानना पड़ेगा।
तो कितना क्लियरली बताया गया है इस वीडियो में। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं नहीं तो इसमें कर क्या सकते हैं, छप्पन इस्लामिक देश हैं। भाई छप्पन इस्लामिक देश हैं, वो यही चीज़ मानते हैं। और मैंने पर्सनली भी ये चीज़ ऑब्जर्व करी है, जो हमारे आसपास के जो मुस्लिम भाई हैं वो हमेशा हमेशा हिंदुओं की जो पूजा पद्धति पे क्वेश्चन करने की वो ताक में रहते हैं। बहुत अक्सर मैंने सुना है कई लोगों से कि अब हर किसी को देखो, मैं एक चीज़ बताऊं, हम हिंदू हैं, हम सनातनी हैं, हमें सबको हर कोई जो है जानकार नहीं होता। हमने तो थोड़ा बहुत पढ़ा भी है, फिर भी हम तो फिर भी जानते हैं कि कौन सी जगह पे क्या चीज़ का जवाब मिल जाएगा, हमें सब पता है। लेकिन हर हिंदू ऐसा नहीं है। हर हिंदू ने अपने धर्म ग्रंथ नहीं पढ़े हैं, कईयों ने भगवत गीता ही नहीं पढ़ी होगी, भगवत गीता का ही पता नहीं होगा। सबसे बड़ा तो सबूत महात्मा गांधी है। महात्मा गांधी ने कभी भी भगवत गीता पढ़ी ही नहीं। अगर भगवत गीता ढंग से पढ़ी होती महात्मा गांधी ने तो कुछ इस तरह से दिखते वो कि भैया वो जैसे सावरकर थे वैसे दिखते वो। वो कभी भी ये नहीं कहते कि एक गाल पे थप्पड़ मारो तो दूसरा गाल आगे कर दो। महात्मा गांधी ने भगवत गीता कभी पढ़ी नहीं। महात्मा गांधी अगर पढ़ लेते ना तो उनको कुछ ज्ञान मिल जाता। और महात्मा गांधी जैसे बहुत सारे लोग हैं जो ये समझते हैं कि भगवत गीता पढ़ने की जरूरत नहीं, हम महात्मा गांधी को ही फॉलो कर लेंगे। जिनको खुद को नॉलेज नहीं था, मंदिर के अंदर वो Quran का पाठ करते थे, लेकिन उन्होंने कभी भी किसी मस्जिद के अंदर, कभी भी किसी मस्जिद के अंदर उन्होंने कभी भी भगवत गीता का पाठ नहीं होने दिया, नहीं कराया। पाकिस्तान से जब हिंदू यहाँ पर आए थे भागकर, जब डिवीजन हुआ तो वो एक मस्जिद में छुप गए। तो अब जो वहां पे मौलाना थे उन्होंने बोला कि भैया ये यहाँ पर छुप गए हैं, इनको यहाँ से निकालो। महात्मा गांधी जी अनशन पे बैठ गए थे। जिन लोगों के पास बेघर थे, जिनके पास घर नहीं था, वो मस्जिद में अपना सर छुपाने के लिए वहां पे घुस गए, तो वो काफिर अंदर घुस गए, तो उससे ईमान खतरे में आ गया था। और महात्मा गांधी जी अनशन पे बैठ गए थे, ऐसा हमने सुना है। ये तो हमारे देश में सेकुलरिज्म चल रहा है, नॉलेज है नहीं, समझना है नहीं, अपनी किताबें नहीं पढ़नी है। अब यार अपने धर्मशास्त्री पढ़ लो, अरे वेद पुराण ही पढ़ लो, और कुछ नहीं पढ़ना है तो। पुराणों की कहानियों में उलझ जाते हैं लोग, उनका मीनिंग नहीं समझ पाते। मैंने बहुत सारे ऐसे लोग दिखते हैं, और कुछ ऐसे सही बताऊं जो असली आर्य समाजी हैं वो फिर भी इस चीज को समझते हैं। कुछ ऐसे नकली आर्य समाजी हमारे समाज में घुस गए हैं, नकली आर्य समाजी जो बिल्कुल पुराणों को नकार ही देते हैं। अरे भाई पुराणों की कहानियों से ही तो विष्णु आते हैं, विष्णु से ही तो श्री राम का अवतार पूरा लिंक होता है। राम की इंपॉर्टेंस तो इसीलिए है ना क्योंकि वो एक अवतार थे। अवतारों को ही नहीं समझ पाते लोग क्या होता है। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थान अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय च साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवानि युगे युगे। तो ये चीज को, ये तो भगवत गीता में लिखा हुआ है। वो अरे वो ऐसे बोलेंगे हाँ हम भगवत गीता को तो मानते हैं, हम श्री कृष्ण को महापुरुष मानते हैं, तो उस उस चीज को कैसे नकार देते हो भैया? ये चीज जो है समझने वाली है। सेकुलर हिंदुओं को ये समझना पड़ेगा सामने वाला जो रिलीजन है वो क्या चाहता है। जो दिन में पांच बार आपके लिए जो non muslim है उनके लिए ये बोल रहा है कि जो अल्लाह को ना माने वो काफिर है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसको चीज को ना माने वो काफिर है। तो सीधा सा मतलब उसमें तो लिखा हुआ है, कोई खुदा नहीं है अल्लाह के सिवा, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद साहब जो उसके रसूल हैं, जो इसको नहीं मानता वो काफिर है। सिंपल है, इसमें क्या दो दो चीज बोलनी है। अगर हम हिंदू अपने मंदिरों से बोलें कि कोई पूजने लायक नहीं है शिव के सिवा, शिव से बड़ा कोई नहीं है, जो शिव को ना माने वो काफिर है, या शिव को ना माने वो पापी है और उसको फलां फलां चीज हो जानी चाहिए, तो क्या वो ठीक है? कोई एक्सेप्ट करेगा इस चीज को? लेकिन भैया यहाँ पर क्योंकि वो अरबी में बोली जा रही है चीज, और अरबी जो है वो लोग समझ नहीं पा रहे हैं। <clears throat> वो कह रहे हैं ठीक है भाई इनकी पूजा पद्धति है, इनको करने दो। तो दोस्तों ये सारा वीडियो था, उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से ये जानकारी तो मिली होगी कि भैया मजहब को समझना कितना ज्यादा जरूरी है, नॉलेज लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।